बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद की मुश्किल बढ़ती दिख रही है। गरीबों के मसीहा कहे जाने वाले सोनू सूद के घर पिछले तीन दिनों से आईटी डिपार्टमेंट का सर्वे ऑपरेशन चल रहा है। इस बीच आईटी के अधिकारियों ने कुछ बड़े दावे किए हैं। अधिकारियों की तरफ से कहा गया है कि सोनू सूद से जुड़ी जगहों पर तलाशी के बाद 20 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी, पैंसठ करोड़ रुपए के फर्जी लेन देन, दो करोड़ रुपए से अधिक की अवैध विदेशी फंडिंग और जयपुर की एक इन्फ्रा फर्म के साथ 175 करोड़ रुपए के सर्कुलर की लेन देन की जानकारी सामने आई है। आईटी की तरफ से जारी किए गए बयान में ये भी कहा गया कि विभाग ने सोनू सूद से जुड़े 28 ठिकानों में एक साथ Search operation चलाया। ये ठिकाने मुंबई, लखनऊ, कानपुर, जयपुर, दिल्ली और गुरुग्राम में हैं। आईटी ने दावा किया कि सोनू सूद ने फाइनेंशियल धोखाधड़ी के लिए फर्जी संस्थाओं और लोन का सहारा लिया। सर्च के दौरान ऐसी करीब 20 फर्जी एंट्रीज के बारे में पता चला है। आईटी अधिकारियों के मुताबिक इस पूरे मामले में सोनू सूद के एनजीओ सोनू चैरिटी फाउंडेशन का मेन रोल है। दावा ये भी किया गया कि जुलाई 2020 में बनाए गए सोनू सूद के एनजीओ को 1 अप्रैल 2021 से लेकर अभी तक लगभग 19 करोड़ का दान मिला, जिसमें से केवल 2 करोड़ रुपए ही दान के लिए इस्तेमाल किए गए, जबकि बाकी के 17 करोड़ रुपए अभी भी एनजीओ के बैंक अकाउंट में है। इनकम टैक्स की तरफ से जारी किए गए बयान में यह भी कहा गया है कि इस तलाशी में 11 लॉकर्स का भी पता चला है, जिन्हें सीज किया जाएगा। लखनऊ के एक इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रुप से जुड़ी अलग-अलग जगहों पर तलाशी ली गई। ये ग्रुप सोनू सूद के साथ जुड़ा हुआ है। सर्च के बाद खुलासा हुआ है कि इस कंपनी के जरिए कई फर्जी बिलिंग, पैंसठ करोड़ रुपए की फर्जी कॉन्ट्रैक्ट का पता चला है। बेहिसाब नकद खर्च, कबाड़ की बेहिसाब बिक्री और डिजिटल डेटा से बेहिसाब नकद लेन देन के सबूत मिले हैं। आईटी विभाग का Search operation अभी भी जारी है। आपको बता दें कि एक्टर सोनू सूद ने coronavirus महामारी की पहली लहर के दौरान मजदूरों को उनके घर पहुंचाने में काफी मदद की थी। उसके बाद वो लगातार जरूरतमंदों की मदद करते रहे और रोजगार के मुद्दे पर भी युवाओं की मदद करते रहे। इस बीच केंद्र सरकार पर भी सवाल उठे कि अगर एक एक्टर इतने लोगों की मदद कर सकता है तो तमाम संसाधनों वाली सरकार क्यों नहीं कर सकती। लेकिन अब जब उनके ऊपर ऐसे आरोप लग रहे हैं और उनके ठिकानों पर छापे पड़ रहे हैं तो सोनू सूद के चाहने वालों के बीच मायूसी जरूर बनी हुई है। न्यूज़ तक ब्यूरो।